नमस्कार, आप देख रहे हैं bharat@9, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। PRESS की स्वतंत्रता या ये कहें कि पत्रकारिता की आजादी को लेकर दुनिया भर में चर्चाएं होती हैं। लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कहा जाने वाला PRESS आज सिर्फ स्तंभ बन के रह गया है। ना तो वो हिलता है ना वो डुलता है, सिर्फ और सिर्फ खड़ा रहता है, एकदम सटीक, एकदम मूक, क्योंकि आवाज उठाएगा तो आवाज दबा दी जाएगी। दुनिया के कई देशों में PRESS यानी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार के प्रतीक को आजादी नहीं है और लोगों को सही जानकारी तक पहुंचाने का अधिकार से वंचित रखा जाता है। ऐसा अक्सर देश के प्रति खतरे के नाम पर किया जाता है। दुनिया भर में PRESS की आजादी को सम्मान देने और उसके महत्व को रेखांकित करने के लिए 3 मई को विश्व PRESS स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। लेकिन क्या सिर्फ एक दिन काफी है पत्रकारिता के महत्व को समझने या समझाने के लिए कि आज के दौर की पत्रकारिता में आपको हक है अपनी आवाज बिना किसी डर के बुलंद करने का? आज बात करें पत्रकारों के बारे में और पत्रकारिता के बारे में, उससे पहले जानिए क्यों मनाया जाता है PRESS की आजादी का ये दिन। इस दिन का उद्देश्य PRESS की आजादी के महत्व के प्रति जागरूकता फैलाना है। साथ ही ये दिन अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को बनाए रखने और उसका सम्मान करने की प्रतिबद्धता की बात करना है। PRESS की आजादी के महत्व के लिए दुनिया को आगाह करने वाला ये दिन बताता है कि लोकतंत्र के मूल्यों की सुरक्षा और उसे बहाल करने में मीडिया अहम भूमिका निभाता है। इस कारण सरकारों को पत्रकारों की सुरक्षा भी सुनिश्चित करनी चाहिए। इस दिन को मनाने की आवश्यकता क्यों पड़ी और पहली बार कब मनाया गया ये दिन? अफ्रीका के पत्रकारों ने PRESS की आजादी के लिए साल 1991 में पहल की थी। उन पत्रकारों ने 3 मई को PRESS की आजादी के सिद्धांतों से संबंधित एक बयान जारी किया था, जिसे डिक्लेरेशन ऑफ विंडहोक के नाम से जाना जाता है, जिसके बाद पहली बार 1993 को संयुक्त राष्ट्र ने ये दिवस मनाने की घोषणा की। ये दिन मनाना क्यों जरूरी है? दुनिया भर में पत्रकारों को तरह तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ता है। सऊदी पत्रकार जमाल खगोशी, भारतीय पत्रकार गौरी लंकेश और उत्तरी आयरलैंड की पत्रकार लायरा मक्की की हत्याओं ने एक बार फिर PRESS की सुरक्षा पर बड़ा सवाल खड़ा कर दिया। दुनिया भर में पत्रकारों और PRESS को उत्पीड़न का सामना करना पड़ता है। पत्रकारों के साथ मारपीट की जाती है और उन्हें धमकियां तक दी जाती हैं, जैसा कि अभी हाल ही में जी हिंदुस्तान के एक रिपोर्टर के साथ हुआ। कवरेज करने गए रिपोर्टर को अस्पताल के स्टाफ ने मिलकर पीटा था।
यही ऐसी चीजें हैं जो अभिव्यक्ति की आजादी में बाधाएं हैं। इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए ये दिन मनाया जाता है। लेकिन आज के दौर की बात की जाए तो लोग सोचने पर मजबूर हैं कि वाकई क्या पत्रकारिता में स्वतंत्रता बची है। 2020, 2021 ये 2 साल ऐसे हैं जब कोरोना दुनिया भर में कहर बरपा रहा है। भारत में लाखों लोगों की जान चली गई कोरोना की वजह से और हम पत्रकार संघर्ष करते रहे। 2020 में संपूर्ण लॉकडाउन हुआ, लेकिन मीडियाकर्मी, जिन्हें हम पत्रकार भी कहते हैं, वो अपनी जान का जोखिम लिए देश दुनिया में क्या हो रहा है वो आपको बताते रहे और दिखाते रहे। लेकिन ये विडंबना रही कि पत्रकारों को तब भी फ्रंटलाइन वर्कर्स नहीं माना गया। और 2021 में आज जब देश के हालात ऐसे हैं कि 4 लाख से ज्यादा कोरोना के मामले एक दिन में आ रहे हैं, तब भी एक पत्रकार अपनी जिम्मेदारी निभा रहा है। बेखौफ अपनी जान की परवाह किए बगैर अस्पतालों की तस्वीरें, शमशानों की तस्वीरें दिखा रहा है। लोगों को कितना दुख है सब बता रहा है। इतना ही नहीं, 2020 से 2021 तक कई छोटे बड़े पत्रकारों को हमने खो दिया, लेकिन पत्रकारों को आज भी सम्मान नहीं मिला, ना तो फ्रंट लाइन वर्कर्स का और ना ही उनके लिए कोई विशेष सुविधा की गई। ये सोचने की बात है कि एक पत्रकार की जान की कीमत कुछ नहीं, अगर होती तो आज तक के बड़े पत्रकार rohit sardana हमारे बीच होते और ना जाने कितने पत्रकारों ने अपनी जान गंवाई है। इसलिए पत्रकार खुद अपने लिए सम्मान मांग रहा है। देखिए इस कोरोना काल में पत्रकार किस तरह की तकलीफों का सामना करते हैं। हालांकि News World India के खास प्रोग्राम आवाज में मेरे सहयोगी काविंद्र चौहान ने बखूबी पत्रकारों की आवाज को उठाया, लेकिन आज फिर से इस खास मौके पर इनकी आवाज दिखाना सुनाना जरूरी है।
आपत्ति या विपत्ति के समय लोग जिस घटना से, जिस विपत्ति से, जिस बीमारी से दूर भागते हैं, उस समय हम पत्रकार ही उस जगह मौके पर होते हैं। लेकिन जब किसी पत्रकार के साथ कोई किसी भी तरह की घटना या दुर्घटना होती है तो उस समय ना तो समाज उसके साथ खड़ा होता है, ना सरकार उसके साथ खड़ी होती है। तो जिस तरह से हमारे अभी कोविड के दौरान कई पत्रकार साथियों की मौत हो गई, लेकिन सरकार की संवेदनहीनता ही कहेंगे कि सरकार ने ना तो उनके परिवारों को कोई मुआवजा दिया और ना पत्रकारों के बारे में कभी कोई सम्मानजनक बात ही सोची। तो मेरा ये मानना है या मेरी सरकार से ये गुजारिश है कि ऐसे पत्रकारों के लिए भी सरकार कुछ सोचे और उनके भी बारे में कुछ चिंता करे।
इतने बड़े बड़े चैनल होने के बावजूद भी कोई मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री जिस ज़िले में जाता है वो पत्रकारों के हित की कभी भी कोई बात नहीं करता। इस तरह के हादसे हमेशा पत्रकारों के साथ होते आए हैं और आज तक किसी भी चैनल ने इस तरह की आवाज़ नहीं उठाई।
दोस्तों, मैं आप लोगों से यही कहना चाहूँगा कि सभी चैनल इस आवाज़ को उठाएं और मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री किसी भी ज़िले में अगर जाते हैं उनसे पत्रकारों के हित की ज़रूर बात की जाए कि अगर पत्रकार के साथ में कोई हादसा हो जाता है या मौत हो जाती है या किसी चीज़ का शिकार हो जाता है, उसे ज़्यादा से ज़्यादा मुआवजा और उसके परिवार की माल धान की रक्षा की जाए और उसे कुछ मुआवजा दिलाया जाए।
एक सच्चा पत्रकार जब अपनी जिम्मेदारी से काम कर रहा है तो उसे रोको मत। एक पत्रकार जो लोगों के बीच में सच्चाई लेके जाता है, जो राजनीतिक पार्टियों के जो बड़े बड़े नेता होते हैं, जो गंदा काम करते हैं, उनको उजागर करने का काम एक पत्रकार करता है और उनके ऊपर क्या होता है, झूठा मुकदमा दर्ज किया जाता है। मैं कहना चाहूँगा ऐसे राजनेताओं को कि अपनी सच्चाई दिखाता है वो ऐसे पत्रकारों को झूठे मुकदमे में फंसाओ मत।
जिस तरीके से कोरोना काल के इस बढ़ते मामले में पत्रकार साथियों द्वारा लगातार कवरेज करने का काम कर रहे हैं, काफ़ी सराहनीय है। इसी कवरेज के दौरान हमारे कई साथी पत्रकारों की मृत्यु भी हो चुकी है, लेकिन सरकार की तरफ से कोई आर्थिक मदद नहीं दी गई है। हम सरकार से यही मांग करते हैं कि जिस तरीके से सरकारी कर्मचारियों की मृत्यु होने पर उनके परिवार में एक सरकारी नौकरी और आर्थिक मदद देने का काम करती है, उसी तरह पत्रकार साथियों की मृत्यु होने पर उनके घर में एक सरकारी नौकरी और आर्थिक मदद देने का काम करें।
कोविड-19 जैसी महामारी चल रही है, जिसके चलते हमारे कई साथी हमारे बीच में नहीं रहे। ऐसे में अगर बात की जाए तो सरकार को हम पत्रकारों के लिए भी कहीं ना कहीं किसी चीज़ों की जो व्यवस्थाएं हैं उनको करना चाहिए। कभी कोई आपदा आती है, कुछ भी आती है, तो हम सब सबसे पहले आगे वहाँ नज़र आते हैं। उसके बाद भी हम सब के लिए किसी प्रकार का कोई भी इंतज़ाम नहीं है सरकार की तरफ से। अगर बात की जाए हम सब के परिवारों को, हम सब के बाद में अगर कुछ हो जाता है खुदा ना खास्ता, तो कोई आर्थिक मदद देने वाला नहीं है। ऐसे में हम सबको एक आवाज़ उठानी है और मिल के सरकार तक वो आवाज़ पहुंचानी है और आने वाले समय में हम सब साथियों को और हमारे बीच में जो साथी नहीं रहे उनको भी आर्थिक मदद मिल सके।
कोरोना महामारी के चलते कई पत्रकारों की मौत भी हुई है, लेकिन शासन से लेके प्रशासन तक उस पर कोई भी ध्यान नहीं दिया जाता है। मैं ये कहना चाहता हूं कि इस कोरोना काल में जिस तरीके से डॉक्टरों को, पुलिसकर्मियों को और सफाई कर्मियों को कोरोना योद्धा का नाम दिया गया और पत्रकारों को आज तक किसी ने कोरोना योद्धा के रूप में नहीं पुकारा। मैं कहना चाहता हूं कि पत्रकार इस कोरोना काल में एक बड़ी ही अहम भूमिका निभाकर लोगों को जागरूक करने में जुटे हुए हैं। उनका भी शासन प्रशासन द्वारा कहीं न कहीं सम्मान होना चाहिए।
कोरोना की वैश्विक महामारी चली आ रही है, उसमें हमारे कई पत्रकार भाई ऐसे हैं जिनकी मृत्यु भी हो गई है, जिनके परिवारों को आज बहुत ही विषम परिस्थिति से जूझना पड़ रहा है।
और बात करें सरकार की तो सरकार इस ओर ना ही कोई सुध ले रही है, ना ही उनकी कोई चिंता जता रही है। News World India के माध्यम से मैं यही कहना चाहूँगा कि सरकार पत्रकारों के लिए कुछ ऐसी सुविधाएं मुहैया कराए जिनके चलते वो समाज में खुल के अपने कार्यों को कर सकें।
जिस तरह से पत्रकार अपनी जान खतरे में डालकर देश की समस्या लोगों के सामने रखता है, देश के सामने रखता है, और कहा भी जाता है कि देश का पत्रकार चौथा स्तंभ है, उसके बावजूद हमें वो सुख, वो सुविधाएं नहीं मिलती जिसके हम हकदार होते हैं। कोरोना जैसी महामारी पूरे देश में है, ऐसे समय में पत्रकार लोगों के बीच में जाकर, हर जगह जाकर, अच्छी हो बुरी हो, उस जगह जाकर जो समस्या है वो लोगों के बीच रखता है। उसके बावजूद उसको फ्रंट लाइन वर्करों में नहीं रखा जाता है। सरकार से यही कहना चाहूँगा कि पत्रकारों के लिए भी कुछ सोचें और पत्रकारों के परिवार के लिए भी कुछ ना कुछ ज़रूर किया।
सुना आपने किस तरह की तकलीफों का सामना एक पत्रकार हर दिन करता है, लेकिन हिम्मत नहीं हारता, निरंतर चला जाता है और देश की हकीकत देश की जनता के सामने रखता है। दुख होता है ये देखकर कि पत्रकारों के लिए वैक्सीनेशन की प्रक्रिया तो है, लेकिन कोई खास व्यवस्था नहीं की गई और ना ही कोई बीमा है। मतलब अगर पत्रकार मर भी जाए तो क्या फर्क पड़ता है, बस एक दिन पड़ता है, वो भी जब कोई पत्रकार काफी फेमस हो। rohit sardana जैसे बेबाक पत्रकार को खो दिया, आगे ना जाने कितने और ऐसे ही होंगे। असहिष्णुता की इस संस्कृति के कारण ही स्वतंत्र विचारों वाले कई लोगों का बेहद हिंसक अंत हुआ है। विवेचनात्मक सोच रखने वालों की सबसे ज्यादा जरूरत आज से ज्यादा कभी महसूस नहीं हुई और ऐसी सोच रखने वालों के लिए अब से ज्यादा खतरनाक समय भी कभी नहीं हुआ। bharat@9 में आज के लिए इतना ही। कल फिर लौटेंगे खास कड़ी के साथ। नमस्कार।